हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने agguru चैनल में। मैं अंकित कुमार, इस चैनल का होस्ट और आप सबका दोस्त। हम इस यूट्यूब चैनल पर आप सबके लिए एग्रीकल्चर टॉपर्स के इंटरव्यू की सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं। इस सीरीज के अंदर हम चाहे वो एग्जाम स्टेट का हो या सेंट्रल का हो, चाहे वो जॉब का एग्जाम हो या एंट्रेंस एग्जाम हो, सभी के टॉपर्स का इंटरव्यू लेंगे और इसके अंदर उनका क्या बुक पढ़ा था, उन्होंने क्या स्ट्रेटजी लिए थे, कितने टाइम में पढ़ा था और उनको आने वाले जूनियर्स के लिए क्या सलाह देंगे, सब कुछ अपने इस वीडियो में इस सीरीज में बात करेंगे। इस सीरीज में हम पहला interview agriculture supervisor Shri Ramchandra ji Chaudhary ji का ले रहे हैं। सबसे पहले आप अपना इंट्रोडक्शन दे दीजिए।
मेरा नाम Ramchandra Chaudhary है और मैं जोधपुर का रहने वाला हूँ। प्रेजेंट टाइम agriculture supervisor हूँ जोधपुर डिस्ट्रिक्ट में।
ओके.
और मैं 2018 बैच का सिलेक्टेड हूँ। मेरी दो बुकें भी चलती है। एक तो अपने थ्योरेटिकल आप लोग सभी ने पढ़ी होगी, handbook of agriculture supervisor, एक तो वो है, और एक अपनी ऑब्जेक्टिव की बुक है, ऑब्जेक्टिव एग्रीकल्चर साइंस।
Yes sir.
दो बुकें चलती है, खूब अच्छा रेस्पॉन्स रहा और खूब बच्चों का भविष्य बना इन बुकों से।
Yes sir. Yes sir.
और जब हमने तैयार की थी, हम तो एग्रीकल्चर से ग्रेजुएट हैं, तो खुद ने नोट्स तैयार किए थे, खुद ही बनाई थी और उन्हीं नोट्सों को बुकों में निकाला और बुक में खूब अच्छा रिस्पॉन्स मिला हमें और खूब अच्छे सक्सेस हो रहे हैं।
Yes sir. और वो अमेजन फ्लिपकार्ट पर आराम से मंगाई जा सकती है?
हाँ जी, अमेजोन और फ्लिपकार्ट दोनों पे Ramchandra Chaudhary लिख के सर्च करोगे तो उस पे आप दोनों पे ही दोनों बुकें मिल जाएगी, थ्योरेटिकल भी मिल जाएगी और ऑब्जेक्टिव भी मिल जाएगी दोनों।
Okay sir.
अब वो सिलेक्ट आपको करना है कि थ्योरेटिकल मंगा रहे हो या ऑब्जेक्टिव।
ओके। और आपको इन बुक का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन अपने बात कर लेते हैं।
हाँ जी।
आपने कब तैयारी करना स्टार्ट किया था, यानी कि आप 12th के साथ लग गए थे या आप ग्रेजुएशन कर रहे थे तब कर रहे थे स्टार्ट?
नहीं, मैंने जब ग्रेजुएशन चल रही थी तो मैं प्री पीजी की तैयारी कर रहा था। मैं प्री पीजी सिलेक्टेड भी हो गया था जॉबनेर कॉलेज से एक्सटेंशन से।
Yes sir.
तो वो मेरी तैयारी थी। तो उस टाइम मैं सिलेक्ट होते ही फिर मेरे को एक कंपनी में अपॉइंटमेंट मिल गया जिसमें मेरे को डिस्ट्रिक्ट मैनेजर की पोस्ट मिली थी।
Yes sir.
उसमें अच्छा स्कोप था। फिर भी फिर सोचा था घर वालों ने थोड़ा, क्योंकि सभी की ये माइंडली होती है कि बच्चा अगर प्राइवेट 50,000 भी कमाए तो बोलते हैं नहीं सही है तो सरकारी।
Yes sir, government बिल्कुल। Yes sir.
तो फिर वो वैकेंसी निकल गई थी 2018 में अपने। फिर उस टाइम कंपनी छोड़ दी थी। फिर 3-4 महीने कंटिन्यू तैयारी की और उससे अच्छी रैंक के साथ सिलेक्शन भी हो गया।
Yes sir. ओके. और नेक्स्ट क्वेश्चन है, आप कितना टाइम पढ़ते थे, यानी कि कितना घंटा पढ़ते थे?
हाँ जी।
देखो, ये मेरा कोई भी फिक्स डिसाइड नहीं था। जितना भी पढ़ता था फ्रेश माइंड पढ़ता था मैं, चाहे 4 घंटे पढ़ता तो भी मैं फ्रेश माइंड पढ़ता। उस टाइम दिमाग में ये नहीं रखता कि यार ऐसा हो रहा वैसा हो रहा, दुनिया किधर चल रही है, वो नहीं देखते थे।
Yes sir.
उस टाइम बस यही देखते थे कि अपन पढ़ रहे हैं। उस टाइम माइंड में कोई भी दिमाग में फितूर नहीं रखते।
Yes sir.
4 घंटे पढ़ लेते थे, 10 घंटे भी पढ़ लेते थे, कोई फिक्स नहीं था। पर ये फिक्स था कि एक भी दिन बीच में छोड़ना नहीं है, कंटिन्यू डेली पढ़ते थे।
Yes sir.
चाहे कुछ शादी अटेंड भी हो तो भी वहां जाते नहीं थे कि बस पढ़ना आपने, चाहे 2 घंटे पढ़ो 4 घंटा पढ़ो, बस पढ़ना है। एक Agriculture ऐसा सब्जेक्ट है जिसकी अगर रूटीन नहीं रखी ना तो फिर वो भूल जाते हैं, चाहे कितने ही अपन कुछ भी कर लो, उसमें कंटिन्यू ही मांगते हैं।
Yes sir. Yes sir. Yes sir.
ये था।
और आपने कितने मंथ प्रिपरेशन किया था आपने, मतलब कितने मंथ के अंदर क्लियर कर लिया था?
क्या जी?
कितने मंथ में प्रिपरेशन किया था, यानी कि आपको कितना टाइम मिला था? 2 महीना मिला था, 1 महीना, कितना?
देखो, टाइम तो खूब मिला था, पर हमारी तो तैयारी एग्रीकल्चर में पहले से ही थी।
Yes sir.
फिर हमें केवल हिंदी जीके की जरूरत थी, तो थोड़ा जो एग्रीकल्चर से ग्रेजुएशन होते हैं वो हिंदी में थोड़े वीक होते हैं, उसमें हम भी शामिल ही थे।
Yes sir. Yes sir.
तो उसमें हिंदी को थोड़ा फोकस करना पड़ा। जीके तो देखो पढ़ ही लेते हैं, हर कोई रट ही लेते हैं, थोड़ी हिंदी में समस्या आती है तो थोड़ा हिंदी के ऊपर ज्यादा ध्यान रखा, क्योंकि देखो कुछ ना कुछ अपनी वीकनेस जरूर होती है।
Yes sir. Yes sir.
या पढ़ते टाइम ऐसा भी था कि भाई अगर अपने कोई 2-4 टॉपिक नहीं आ रहे हैं तो उसको छोड़ दो, उसकी जगह अपन दूसरे टॉपिक ऐसे मजबूत पकड़ लो कि इसमें से तो कुछ भी आएगा तो अपन उसकी कसर यहाँ निकाल देंगे।
Yes sir.
तो हमने तो इस बेस पे तैयारी की थी। हाँ, हमारी हिंदी कमजोर थी, पर हमारी GK agriculture ऐसी थी कि जो दूसरे लड़कों ने कवर किया उससे ज्यादा हम उन दोनों सब्जेक्टों में कवर करके निकल गए।
Yes sir. Yes sir.
तो ऐसे वीकनेस सब्जेक्ट अगर कोई हो जाए, कोई 2-4 टॉपिक, तो उनको छोड़ दिया करो। तो उन टॉपिकों में टाइम वेस्ट करने से तो अच्छा है ना कि भाई दूसरे टॉपिक को मजबूत कर लो।
हाँ, यस सर।
ये सिस्टम था।
और आपने सेल्फ स्टडी की थी या कोई कोचिंग ज्वाइन की थी?
मैंने सेल्फ की थी। अब खूब कोचिंग वाले बोल रहे हैं कि रामचंद्र चौधरी मेरा स्टूडेंट है या वो है, ऐसा कुछ भी नहीं है। मैं केवल हिंदी के लिए गया था, हिंदी वहां पे भी समझ लगी नहीं, फिर हमने केवल और केवल सेल्फ स्टडी की थी।
Okay sir.
लगभग खूब राजस्थान में कोचिंग वाले मेरे को स्टूडेंट बताते हैं उनके कि ये हमारा स्टूडेंट है, मैं किसी का स्टूडेंट नहीं हूँ।
Yes sir.
Self की थी तो उसमें अब उनके पास 4 दिन गए हैं, ठीक है, अच्छा अपना लिंक था, अपन चले गए, तो उसमें कोई किसी के स्टूडेंट नहीं बनता है।
Yes sir. और आपने कौन सी बुक्स फॉलो की थी हिंदी, एग्रीकल्चर, राजस्थान जीके के लिए?
हाँ जी, मैंने देखो एग्रीकल्चर में मेरे पर्सनल नोट्स थे, क्योंकि जब हमारी ग्रेजुएशन चल रही थी तो उस टाइम से हम नोट्स तैयार करते थे, तो वो नोट्स थे।
Yes sir.
और हिंदी के लिए हमने राघव प्रकाश पढ़ी थी।
Yes sir.
Raghav Prakash एक ऐसी बुक है जो कोर्ट में भी ऑथेंटिक है, अभी रीट लगी है कोर्ट में, वो ऑथेंटिक के थ्रू मानी जाती है।
Yes sir.
Raghav Prakash direct समझ लग नहीं रही थी, तो अपने हिंदी में सुभाष जी चारण के थे वो वीडियो यूट्यूब पर, बस उनसे देख के हमने कोशिश की थी, 7-8 क्वेश्चन उसे सोल्व कर लिए।
Yes sir.
हमारी कमजोर थी तो भी हमने 7-8 सोल्व कर लिए। जो ज्यादा धुरंधर था उसने 13 क्वेश्चन सोल्व किए थे, इससे ज्यादा हुआ ही नहीं था किसी का।
और जीके के लिए देखो पनोरमा भी चलती है, लक्ष्य भी चलती है, पता नहीं कौन कौन सी बुकें चलती है। और मेरा तो यही मानना है कि अदर अदर बुक पढ़ने से बजाय केवल एक ही बुक पढ़ी जाए ना,
Yes sir.
वो बेटर रहती है।
और
तो हमने केवल एक ही बुक पढ़ी थी, लक्ष्य की।
यस सर। और राजस्थान जीके के लिए वैसे राजस्थान मानचित्र वाली वो कैसी रहती है बुक?
हाँ जी। जी देखो वो सिक्वाल पब्लिकेशन नाम से ऐसी कुछ आती है, पर हमने उसको देखा नहीं था। देखो बुकें सभी ठीक होती है, बस केवल ये होता है पढ़ने वाला किस हिसाब से हैंडल कर रहा है, क्योंकि हमने केवल सिंगल सिंगल ही बुक पढ़ी है, ऐसी कोई ये नहीं हमने दो बुकें पढ़ी है।
Yes sir. Yes sir.
और अगर अपन ज्यादा बुकें पढ़ेंगे ना इधर उधर से, तो अपना दिमाग डाइवर्ट हो जाएगा कि पता नहीं कौन सा क्या बोल रहा है और कौन सा क्या बोल रहा है।
Yes sir. Yes sir.
तो जो भी पढ़ो केवल एक ही पढ़ो, और उसमें ऐसा होना चाहिए कि अगर एक पढ़ रहे हैं तो ये अपने देखो 100% कोई भी बुक कवर नहीं कर पाती है कि 95% कवर कर जाए,
Yes sir. Yes sir. Yes sir.
बस केवल सिंगल बुक कोई भी, चाहे सिक्वाल पब्लिकेशन लो वो भी अच्छी है, लक्ष्य लो वो भी अच्छी है, और पनोरमा लो वो भी अच्छी है, खराब कोई भी नहीं होती किताब।
और
क्योंकि छापने वाला ऐसा नहीं होता कि भाई कोई खराब छापे, वो सही छापते हैं।
Yes sir. और एग्रीकल्चर के लिए 11th 12th books वो भी पढ़नी जरूरी होती है।
हम्म। बहुत बहुत जरूरी है भाई। देखो एग्रीकल्चर के लिए 11th 12th book NCERT है, क्योंकि कोर्ट एनसीईआरटी को वैलिड करता है।
Yes sir.
जो लास्ट वैकेंसी थी उसमें कोर्ट में लगी थी याचिका, तो आईसीआर की बुकों को साइड कर दिया था बोर्ड ने, जो कोर्ट है उसने एनसीईआरटी को माना था कि वैकेंसी 12th base की है, न कि कोई दूसरे बेस की है। तो 11th 12th में जो मानी जाएगी वही होगी। अब दूसरी रेफरेंस बुक होती है वो क्या होती है, ग्रेजुएशन लेवल की होती है। तो बोले अगर वैकेंसी ग्रेजुएशन लेवल की हो तो फिर अपन उसको मानेंगे, पर अब बेस ही 12th है तो 11th 12th ही मानी जाएगी।
Yes sir. Yes sir.
इसलिए 11th 12th की किताब तो बहुत जरूरी है, जो उसमें लिखा है वो बताना ही पड़ेगा, वो ही पढ़ना पड़ेगा साथ में।
Yes sir. और वो कॉम्पिटिटिव एग्रीकल्चर बाय नेम रासुंडा वो भी बुक बहुत अच्छी रहती है कंप्लीट करने के लिए course.
हाँ वो भी अच्छी रहती है, वो भी बुक अच्छी है, खूब बंदे पढ़ते हैं, अच्छी बुक है वो भी।
Yes sir. Okay sir.
तभी तो बोला ना सभी बुकें अच्छी है, खराब कोई भी नहीं है। कोई भी राइटर है ना ये नहीं सोच के छापता कि मैं इसको गलत छापूं, सब बुकें अच्छी छपती है, बस पढ़ने वाले पे डिपेंड होता है वो कैसे पढ़ रहा है उसको।
Yes sir. तो आप बता दीजिए मेन एग्ज़ाम आपने किस तरह हैंडल किया, यानी कि वहाँ पर जाते हैं तो ऐसे भीड़ भड़ाका देखकर और टाइम कम देखकर बहुत दबाव होता है, तो बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं जो प्रश्न गलत कर देते हैं, नेगेटिव मार्किंग कर देते हैं या पूरे पूरे कर देते हैं, और आपने किस तरह हैंडल किया है प्रश्न?
देखो पेपर हैंडल तभी हो पाता है जब अपनी तैयारी 100% होती है, ठीक है।
Yes sir.
तैयारी अपनी 100% का पता कब चलता है कि अपन थ्योरी पढ़ रहे हैं, फिर अपने को मॉक टेस्ट सोल्व करने पड़ते हैं।
Yes sir.
अगर अपने मॉक टेस्ट अच्छे सोल्व हो रहे हैं तो कुछ भी नहीं करना है, केवल दिमाग में केवल एक चीज रखनी है कि अपनी इतनी तगड़ी तैयारी, अच्छी तैयारी है।
Yes sir.
अगर अपना नहीं हुआ सिलेक्शन तो किसी का होगा नहीं।
क्योंकि अपने को इस बेस पे मान के चलना पड़ेगा अपनी तैयारी सबसे ऊपर है, अगर अपना नहीं हो रहा तो किसी का नहीं होगा। अब जब एग्जाम का दिन होता तो उस दिन घबराहट होती कि यार क्या करेंगे कैसे करेंगे, कुछ भी नहीं है, फ्रेश माइंड जाना, आराम से रात को नींद लेनी है 6 घंटे। जब भी मैं बताता था सभी को बोलता था कम से कम 6 घंटा नींद लेनी है।
Yes sir.
6 घंटा तो सोना ही सोना है। तो वहां एग्जाम देने के लिए जाइए तो वहां फ्रेश माइंड जरूरी मांगता है आपने तो सबसे पहले।
Yes sir.
अब वहां स्टार्ट करना है कि भी अपन पेपर दिया अपने को ओएमआर देते, पहले ओएमआर भर लो, फिर पेपर देते तो पेपर में बस उसको रीड करो।
Yes sir.
कि कौन सा सवाल है, एक नंबर से स्टार्ट कर दो, जो जो सवाल आपको कंफर्म आ रहे हैं सीधा पेपर में निशान लगा दो।
Yes sir.
First round में आपके लगभग अगर पेपर का लेवल अच्छा रहा तो लगभग 17 क्वेश्चन सोल्व हो जाएंगे, क्योंकि आप एक बार पेपर रीड करते हैं आपको पेपर का लेवल पता चल जाएगा पेपर किस लेवल का है।
Yes sir.
तो पहले पेपर को एक राउंड में सोल्व करो, फिर दूसरी बार जो अपने को पहली बार में अपने को नहीं आ रहे थे ऐसा डाउट लग रहा था यार एक नंबर भी हो सकता है 2 नंबर भी हो सकता है, तो उसके ऊपर आप गोले का निशान लगा लो।
Yes sir.
तो गोलों के निशान से ऐसा होता है कि अपने जो डाउटफुल होते हैं उनके ऊपर गोला लग गया यानी कंफ्यूजन है, तो फिर केवल सेकंड राउंड में उनको सोल्व करें तो अपन उसमें थोड़ा टाइम का भी बचत हो जाती है।
Yes sir.
Time बचत होती है। फिर अपन को ओएमआर में भरते ना तो उसमें साथ में क्वेश्चन देखना भाई कि कौन सा क्वेश्चन मैं कर रहा हूँ और इसका आंसर क्या है।
Yes sir.
तो इससे टाइमिंग का भी मैनेजमेंट हो जाता है, पेपर का लेवल का भी पता चल जाता है कि भाई पेपर किस लेवल का है।
Yes sir.
और अगर अपने को वहां नहीं आ रहे तो वहां घबराना नहीं है, अपने को नहीं आ रही यानी किसी को नहीं आ रहे।
Yes sir.
बस वो 2 घंटे का खेल ही होता है जो पूरी जिंदगी बना देता है, पूरी जिंदगी खराब कर जाता है।
Yes sir.
हाँ जी।
और आपने खुद को किस तरह मोटिवेट किया, आपने अपने आप को मोटिवेट कैसे रखा?
देखो, मोटिवेट के लिए आपको बात बता दूं, एग्रीकल्चर सब्जेक्ट वो ही लेता है 99% जो मिडिल क्लास फैमिली से होता है।
Yes sir.
और मिडिल क्लास फैमिली वाले को मेरे को नहीं लगता कुछ मोटिवेट वीडियो या किसी का मोटिवेशन लेना पड़ता है।
Yes sir.
वो अपने घर की कंडीशन देख के ऑटोमेटिक मोटिवेट हो जाता है।
Yes sir.
मेरे को नहीं लगता सेकंड क्लास वालों को कुछ भी ऐसा देखना पड़ेगा कि अपन मिडिल फैमिली के हैं और अपन किसी का मोटिवेट देखें या किसी से मोटिवेशन ले। घर की कंडीशन अपने माँ बाप की तरफ देख लो, ऑटोमेटिक मोटिवेशन आ जाएगा।
सही क्या।
बस ये सबसे बड़ी बात है।
Yes.
घर की कंडीशन ही मोटिवेशन है।
Yes sir. और अब आपकी सैलरी कितनी है, यानी कि स्टार्टिंग में आपकी सैलरी कितनी होती है, बाद में प्रमोशन के बाद कितनी मिलती है?
देखो, agriculture supervisor है जो 2400 ग्रेड पे का लेवल 5 में है।
Yes sir.
2400 grade pay मैं आपको बता दूं कौन कौन होती है। एक तो कृषि पर्यवेक्षक होता है।
Yes sir.
एक पुलिस होती है, एक पटवार होता है और एक अपने ग्राम विकास अधिकारी होता है। जो ग्राम विकास अधिकारी वो तो लेवल 6 में है, यानी अपने से 500 रुपये उसके एक्स्ट्रा मिलते हैं।
प्रोबेशन में होता है तो उस टाइम सभी को 14,600 रुपये मिलते हैं, उसमें 10% है जो एनपीएस कट जाता है, तो सैलरी बच जो ऑन हैंड आती है अपने 13,140 प्रोबेशन में।
Yes sir. Yes sir.
अभी क्या है, गवर्नमेंट ने कुछ HRA DA बढ़ाए हैं, तो ये प्रोबेशन के बाद में ग्रोस सैलरी तो लगभग सुपरवाइजर की बनेगी 32,000 या 33,000 तक, और ऑन हैंड जो अपने लगभग 27-28 27,000 तक आएगी, कि उसमें एनपीएस भी करता है, एसआई भी करती है, बीमा भी करता है, सभी करते हैं ना, तो उसमें लगभग अपने 27,000 तक ऑन हैंड आ जाएंगे, 32-33 तक ग्रोस सैलरी बनेगी।
Yes sir. Yes sir. Yes sir.
ये सभी की बराबर बनती है, सभी 2400 ग्रेड पे की, क्योंकि ये सभी जो 2400 ग्रेड पे की है, एलडीसी भी 2400 ग्रेड पे में आते हैं, ऐसा है।
Yes sir. और प्रमोशन कितने साल बाद होता है या होता ही नहीं?
प्रमोशन देखो, केवल नाम का प्रमोशन होता है, प्रमोशन नहीं होता कुछ भी ऐसा, ठीक है। बहुत कम चांस है, रेयर चांस में होती है। अभी संगठन ने आंदोलन किया था, उसमें 200-300 लगभग उसमें डीपीसी दे रहे हैं। डीपीसी होती है अपने प्रमोशन की, तो वो प्रमोशन हो रहे हैं जो रिटायरमेंट के 6 महीने बच रहे हैं, रिटायरमेंट के 12 महीने बच रहे हैं, रिटायरमेंट के 2 साल बच रहे हैं, केवल उन्हीं का प्रमोशन हो रहा है।
Yes sir. Yes sir.
बाकी प्रमोशन केवल नाम का है, प्रमोशन कुछ भी नहीं हो रहा है। जिंदगी भर सुपरवाइजर ही रहना पड़ेगा,
और प्रमोशन होता है तो डबल एओ के लिए होता है?
हकीकत एक यही है। WM होता है, पर वो होता जब है जब अपनी नौकरी के लास्ट 1 साल, 6 महीना, 1.5 साल ये बचते हैं, उस टाइम प्रमोशन होता है, पहले नहीं होता है,
Yes sir. और जॉब वर्क क्या होता है, क्या करना होता है सुपरवाइजर को?
ऐसा है। देखो, सुपरवाइजर एक पंचायत लेवल का कर्मचारी है, उसके पास किसानों के लिए बीज भी आते हैं, दवाइयां भी आती है, वो वितरित की जाती है।
Yes sir. Yes sir.
एरिया के अकॉर्डिंग उसके पास फव्वारा सिंचाई आती है, बूंद बूंद भी आ जाती है, मिनी स्प्रिंकलर भी आते हैं, जो अपने कृषि यंत्र होते हैं, तो उनके यंत्रों की सब्सिडी आती है, वो होती है, तो वो सब्सिडी करवाते हैं, मृदा जांच करते हैं, ये काम होता है।
Yes sir. Yes sir.
कोई ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है। सबसे बड़ा काम होता है इसमें फसल कटाई का।
Yes sir.
फसल कटाई जो आंकड़े होते हैं ना अनुमानित कि गेहूं के इतना उत्पादन होगा, बाजरा होगा, बस वो कृषि पर्यवेक्षक ही करता है।
Yes sir.
सबसे मेजर काम जिसके अकॉर्डिंग ही किसानों को क्लेम जाता है, मुआवजा मिलता है किसानों को, फसल कटाई के अकॉर्डिंग ही मिलता है।
Yes sir. Yes sir.
ये काम कृषि पर्यवेक्षक का है।
ओके, यानी कि फील्ड वर्क होता है पूरा का पूरा।
पूरा का पूरा फील्ड वर्क होता है। सप्ताह में 5 दिन की ड्यूटी होती है, 5 दिन में से एक दिन तो वो अपने किसान सेवा केंद्र के अंदर बैठेगा, 4 दिन फील्ड में रहेगा, शनिवार रविवार अवकाश रहता है।
Yes sir. और एक तहसील लेवल पर एक ही होता है field agriculture supervisor?
हाँ जी। नहीं नहीं नहीं, तहसील लेवल पर नहीं। सुपरवाइजर जो ग्राम पंचायत लेवल का कर्मचारी है, तो किसी सुपरवाइजर के पास 2 पंचायतें हैं, किसी के पास 5 भी है, किसी के पास 10 भी है।
Okay sir.
वो एरिया के अकॉर्डिंग डिपेंड करता है अभी कौन से एरिया में सुपरवाइजर की कमी है या ज्यादा है।
Okay sir.
पहले एक एक पंचायत, एक एक तहसील को एक सुपरवाइजर संभाल रहा था, अब एक एक तहसील में 15-15 सुपरवाइजर है, क्योंकि नई ज्वाइनिंग दे दी थी, अब और नहीं आ रहे हैं, लगभग 2400 साथी और आ रहे हैं।
इसलिए तो पंचायत के ऊपर डिपेंड करता है कि कितनी पंचायत उनके हैं।
Yes sir.
बाकी एवरेज पंचायत 3-4 3-4 पंचायत सभी सुपरवाइजर के पास में है।
Okay sir. और इसकी कट ऑफ कितनी की जाती है जनरल OBC SC category के लिए एवरेज हर साल?
हाँ जी। आप देखो, अब कट ऑफ क्या बताएं, देखो पिछली बार भी कट ऑफ था, इस बार कट ऑफ, पिछली बार 1.5 गुना था, इस बार 2 गुना है।
Yes sir.
देखो कट ऑफ का तो आइडिया लगा के कोई मतलब है नहीं, क्योंकि बिना फालतू कोई बच्चे परेशान होंगे।
Yes sir.
तो कट ऑफ ठीक है, जो 6-6 नंबर ऊपर बैठे हैं अपनी कैटेगरी से 6-7 नंबर, वो सेफ जोन में है मेरे हिसाब से।
Yes sir.
7 Number तक वाला सेफ जोन है।
Yes sir. Yes sir.
हाँ जी।
और अब डॉक्यूमेंट की क्या रिक्वायरमेंट होगी, कौन से डॉक्यूमेंट मांगे जाते हैं वेरिफिकेशन के लिए?
देखो जो अपना सबसे पहले होता है आधार कार्ड। आधार कार्ड में अपना नाम पूरा अपडेट होना चाहिए, जो 10th और 12th की मार्कशीट में वही अपना नाम होना चाहिए, वही पिताजी का नाम होना चाहिए, वही जन्म तिथि।
Okay sir. Okay sir.
आधार कार्ड, 10वीं 12वीं मार्कशीट, अगर ग्रेजुएशन कर रखी है तो ग्रेजुएशन की मार्कशीट है, अगर एग्रीकल्चर से बीएससी है तो 8 सेमेस्टर की मार्कशीट, अगर एमएससी एग्रीकल्चर से है तो अपने एमएससी की मार्कशीट है और Final degree.
Yes sir. Yes sir. Yes sir.
अगर बीए से है तो बीए की फाइनल डिग्री, अगर आरसीआईटी करेगी तो आरसीआईटी भी साथ में लगा देनी है। ये तो हो गई अपने अकेडमी की। फिर अगर फॉर्म भरते टाइम अपने इनकम 2.5 लाख से ज्यादा भरिए, चाहे कोई भी कैटेगरी हो, तो उसको इनकम सर्टिफिकेट बनाना नहीं है।
Yes sir.
अगर इनकम 2.5 लाख से कम है तो उसको इनकम सर्टिफिकेट बनाना है पिताजी के नाम से।
Yes sir.
अगर पिताजी भी नहीं है तो माताजी के नाम से, और माताजी भी नहीं है तो खुद के नाम से।
Yes sir.
ये होता है इनकम सर्टिफिकेट। फिर बनता है अपने जाति प्रमाण पत्र। SC ST का केवल एक बार ही जाति प्रमाण पत्र बनता है। OBC का 6 महीने से पुराना नहीं होना चाहिए। जनरल का जाति प्रमाण पत्र बनेगा नहीं। EWS का भी 6 महीने से पुराना नहीं होना चाहिए, नए अपडेट रखना है। फिर आती है एक मूल निवास। तो एक मूल निवास है जो डिजिटल होना चाहिए, ऐसे नहीं पुराना बना हुआ तो भी चल जाएगा, बोले 2 साल 3 साल पुराना तो भी चलेगा, पर वो होना चाहिए डिजिटल। तो ये तो अपने 2 डॉक्यूमेंट्स इसमें आ गए, एक इनकम वाला आ गया। अब एक आती है अपने की जहां से अपने लास्ट अकेडमिक थी, जहां से अपनी पढ़ाई थी लास्ट, तो वहां से चरित्र प्रमाण पत्र मिलेगा। अगर 12th पास की है तो वो 12th school से, अगर उसकी ग्रेजुएशन कंप्लीट हो गई तो ग्रेजुएशन वाली कॉलेज से। और 2 चरित्र प्रमाण पत्र बनेंगे फर्स्ट ग्रेड से, चाहे वो फर्स्ट ग्रेड डॉक्टर हो, चाहे फर्स्ट ग्रेड लेक्चरर हो, कुछ भी हो, वो उनसे 2 चरित्र प्रमाण पत्र बनेंगे, एक कॉलेज के।
Yes sir.
3 चरित्र हो गए। 4 अपनी फोटो लगेगी उसमें, जो स्क्रूटनी फार्म आएगा उसमें फोटो लगेगी 4।
Yes sir.
और एक 100 रुपए 100 रुपये का पोस्ट लोडर लगेगा चयन बोर्ड के नाम से, वो अपने डाकघर कहीं से भी आप ले सकते हो, पोस्ट ऑफिस से, वो उस टाइम चाहिएगा। तो अपने ये डॉक्यूमेंट्स लिए आ जाएंगे। स्क्रूटनी फॉर्म आप चयन बोर्ड की वेबसाइट से आप डाउनलोड कर सकते हो, वो आपको मिल जाएगा, वो अच्छे से भरना है।
Yes sir.
तो ये पूरे इनके डॉक्यूमेंट्स है। अगर कोई पीएच कैटेगरी का है तो उसको पीएच कैटेगरी का सर्टिफिकेट बना लेना है, विडो है तो विडो का बना लेना है, डाइवोर्स है तो डाइवोर्स का बनाना है। सर्टिफिकेट साथ में चाहिएंगे, बिना सर्टिफिकेट कुछ भी नहीं होगा। अगर आप स्पोर्ट्स कैटेगरी के हो तो आपको स्पोर्ट्स कैटेगरी का सर्टिफिकेट साथ में चाहिए, अगर आपके पास नहीं है तो फिर आपको वो रिमूव कर देंगे।
Yes sir.
इसलिए डॉक्यूमेंट्स अपने पूरे रखने हैं।
Okay sir.
हाँ जी,
और अब आपका फ्यूचर प्लान क्या है? आप कोई अदर कंपटीशन तैयारी कर रहे हैं या और कुछ?
देखो तैयारी तो देखो सभी को करनी चाहिए, कुछ भी हो साथ में पढ़ो, कुछ ना कुछ नई चीजें सीखने को मिलती है।
Yes sir.
वही बात है, जब तक पढ़ेंगे नहीं आगे बढ़ेंगे नहीं, तो तैयारी साथ में रखो, तैयारी करते रहो। हम भी पढ़ते हैं, दूसरों को भी बोलते हैं आप भी पढ़ो, पढ़ते ही रहना है, कुछ ना कुछ नई चीजें सीखने को मिलेगी।
Yes sir. Yes sir. और अब इसके अलावा कुछ कुछ रह गया हो आप जो आने वाले सुपरवाइजर एस्पिरेंट्स के लिए बताना चाहते हैं या कोई?
हाँ जी, देखो जो इस वैकेंसी में रह गए ना, नहीं लगे, उनको मैं केवल एक ही बात बोलना चाह रहा हूँ कि आप मन छोटा नहीं करना है।
Yes sir. Yes sir.
हो सकता है आपके लिए कुछ अलग लिखा हुआ हो, आप आज से ही वापस तैयारी स्टार्ट कर दो। देखो जब हमारी ज्वाइनिंग नहीं हुई थी उस टाइम हमारी वैकेंसी जोधपुर कोर्ट में स्टे से रुकी हुई थी। उस टाइम मैंने 4 जून को अनाउंस किया था, मैंने बोला 940 पदों के ऊपर वैकेंसी आ रही है कृषि प्रवेश की, जो पीछे रह गया तैयारी आज से स्टार्ट कर दो। तो उन टाइम लड़कों ने सोचा था कि भाई Ramchandra Chaudhary खुद की वैकेंसी को निकालने के लिए दूसरों को साइड कर रहा है, किसने रास्ता निकाला है। खूब कोचिंग वालों ने भी इसका विरोध किया था, क्योंकि हमारी वैकेंसी को कोचिंग वालों ने फंसाया था।
Yes sir. <laughs>
तो हम उसमें लीड कर रहे थे, तो उसमें मैंने बोला देखो कोई दिक्कत नहीं, वैकेंसी आ रही, आप साइड हो जाओ और तैयारी स्टार्ट कर लो।
Yes sir.
खूब जनों ने बोला कि नहीं आ रही, गुमराह कर रहे हैं। फिर कोचिंग वालों ने आरटीआई लगाई, पता किया तो उनके पास आरटीआई के भी जवाब नहीं आए। फिर उनके पास जवाब आए लगभग अक्टूबर में कि हाँ भाई वैकेंसी तो आ रही है। अब जब उस टाइम से मैंने बोला था कि आप तैयारी कर लो, मेरे साथ वाले खूब लड़के रह गए थे मेरी वैकेंसी में, उन लड़कों ने उस दिन से तैयारी स्टार्ट की। आज उन लड़कों में 16 में से 16 लड़के आज सिलेक्ट हुए हैं।
Yes sir, बहुत अच्छी बात।
कारण कि उसी दिन बोल दिया था, मैंने बोला तैयारी पे लग जाओ, और ऐसा एक भी लड़का नहीं कि जो नीचे रैंक में आ रहा, सब टॉप में जा रहे हैं। और एक दो लड़के तो जो मेरे साथ गए हैं वो राजस्थान 1 नंबर पे भी हो सकते हैं, राजस्थान 2 नंबर पे भी हो सकते हैं, राजस्थान 3 नंबर पे भी हो सकते हैं।
Yes sir.
तो आप लोगों के लिए, सभी के लिए यही बता दूं, तैयारी आज से स्टार्ट कर दो, यूनिवर्सिटी में वैकेंसी आएगी।
अब चाहे वो 6 महीने में आए चाहे 12 महीने में आए, वैकेंसी आएगी, तैयारी स्टार्ट कर दो, कंटिन्यू तैयारी रखोगे तो आप आराम से सिलेक्ट हो जाओगे। सुपरवाइजर कोई इतना बड़ा कोर्स भी नहीं उसमें, छोटा सा ही सिलेबस है, तैयारी कंटिन्यू कर लो।
Yes sir.
इधर यूनिवर्सिटी की वैकेंसी आएगी, उधर वापस गवर्नमेंट जाते टाइम गवर्नमेंट एक वैकेंसी और करवाएगी,
Yes sir.
दोनों में से कोई भी एक चीज हाथ लग जाएगी। और अगर आज ही छोड़ दी तैयारी के नहीं अब तो मैं कुछ कर भी नहीं सकता ये वो, तो भाई साहब कुछ भी नहीं हो सकता, तैयारी तो रखनी पड़ेगी।
Yes sir. और अब डबल
वैकेंसी आएगी, तैयारी कंटिन्यू।
Yes sir. और अब डबल ए के सिर्फ 21 पद आए हैं, तो इसके कोई पद बढ़ने की संभावना है क्या?
भाई साहब देखो, इसका आरपीसी का इतना मेरे को पता तो नहीं, पर जहां तक मेरे को लग रहा है कि संगठन का अभी जो आंदोलन हुआ था उसमें शायद 200 पद तक डीपीसी के लिए ऐसी कुछ सहमति बनी थी, तो उसमें 200 तक की सुपरवाइजर, जो नियम ये बोलता कि 200 अगर सुपरवाइजर डब्ल्यू में कन्वर्ट हो रहे हैं तो 200 पदों की वैकेंसी करनी पड़ेगी।
Yes sir. Yes sir. Yes sir.
तो देखो 131 पद की तो 2018 पेंडिंग पड़ी है, उसमें 47-48 पद और ऐड कर दिए थे, फिर ये 21 पद आ गए।
Yes sir.
लगभग ये कहानी आ रही है कि लगभग 200 जा रहे हैं। अब इसमें पता भी नहीं है कि बढ़ेंगे नहीं बढ़ेंगे। अगर वो पद बढ़ाने होते तो 13 पद पर वैकेंसी थोड़ी निकालते,
Yes sir.
13 non TSP, 8 TSP, 21 पदों पर वैकेंसी थोड़ी निकालते। इसमें फॉर्म लगेंगे 40,000 प्लस।
Yes sir.
तो गवर्नमेंट पता नहीं क्या सिस्टम से कर रही है आरपीसी का। अब इसमें बढ़ने की संभावना तो देखो कम है, बाकी इसका कुछ कह नहीं सकते हैं।
Yes sir. ठीक है, फिर आपने बहुत कुछ जानकारी दे दी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
हाँ जी, बहुत बढ़िया अपना यूट्यूब चैनल है आपका, जो भी चीज हो आप इंफॉर्मेशन होती है आप स्टूडेंट तक पहुंचा दिया करो। ये भी एक अच्छा काम है, सोर्स का काम है कि भाई किसी के तक सूचना पहुंचाना सबसे बड़ी बात होती है।
Yes sir. Yes sir.
किसी को पता ही नहीं चलता था, अब रिजल्ट आ रहा था, मैंने उस दिन बोला था कि भाई आज रिजल्ट आ रहा है, मैंने 10 बजे बोल दिया रिजल्ट आएगा।
Yes sir.
उसके बाद सभी कोचिंग वालों ने बोल दिया कि आज, मैंने लिखा था दोपहर बाद रिजल्ट आएगा, सभी ने फिर कोचिंग वालों ने लिख दिया दोपहर बाद रिजल्ट आएगा, फलाना कोचिंग फलाना कोचिंग फलाना कोचिंग, ऐसे करके सभी ने लिख दिए थे।
Yes sir. Yes sir.
तो वो कोचिंगों के अगर इंफॉर्मेशन जाती है वो थोड़ी गलत नेगेटिव इफेक्ट पड़ता है, क्योंकि कोचिंग वाले अलग हिसाब से सोचते हैं और केवल अगर यूट्यूब वाला तो वो अलग हिसाब से सोचता है।
Yes sir.
तो इंफॉर्मेशन देना भी एक इनोवेशन का काम है।
Yes sir.